सितंबर से बिहार से दिल्ली के बीच महज 10 से 12 घंटे में सफ़र तय होगा। आज इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे रेलवे की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आ रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। दरअसल बिहार की राजधानी पटना से पटना राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन और संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन की रफ्तार अब 160 से बढ़कर 170 और 180 तक होने वाली है। स्पीड बढ़ने से पटना जाने वाले यात्रियों को महज 12 से 14 घंटे नहीं बल्कि 10 से 11 घंटे में सफर तय हो पाएगा। अभी इनका स्पीड 130 किलोमीटर प्रति घंटा से संचालन किया जा रहा है। भारतीय रेलवे ने अगले महीने से 23 जोड़ी ट्रेनों को 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलाने का फैसला लिया है, जिसका सीधा सुविधा पैसेंजरों को मिलेगा। अगर आपको भी ट्रेन से यात्रा करना पसंद है तो आपके लिए एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। रेलवे की ओर से चलने वाली 23 जोड़ी ट्रेनों में यह सुविधा देखने को मिलेगा अगले महीने से, जिसके साथ ही ट्रेन लगभग दो से तीन घंटे कम समय लगाएगी अपने गंतव्य रेलवे स्टेशन पहुंचने में। साथ ही भारतीय रेलवे की ओर से जिन ट्रेनों की रफ्तार में बढ़ोतरी की जानी है उसके लिए अलग से लिस्ट जारी किया जाएगा, जिस कैटेगरी में राजधानी जैसी तमाम ट्रेनों को रखा गया है। इसके अलावा शताब्दी जैसी तीन ट्रेनों को और संपर्क क्रांति जैसी दो ट्रेनों को शामिल किया गया है। इसके अलावा पंजाब मेल एक्सप्रेस ट्रेन और केरल एक्सप्रेस ट्रेन के साथ साथ एक दुरंतो एक्सप्रेस ट्रेन को भी शामिल किया गया है। इनमें से 12 जोड़ी ऐसी ट्रेनें होंगी जो कि मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से गुजर सकती है। इसके अलावा दिल्ली मुंबई के बीच यात्रा करने वाले पैसेंजरों को भी काफ़ी सुविधा हो सकती है। रेलवे के एक अधिकारी के अनुसार दिल्ली से मुंबई के बीच यात्रा करने वाले पंजाब मेल एक्सप्रेस ट्रेन के पैसेंजर को डेढ़ से दो घंटे तक का समय बचने वाला है। अलग अलग जगहों के बीच चलने वाली ट्रेन की स्पीड बढ़ाई जाएगी और साथ ही एक से डेढ़ घंटे का समय का सीधा बचत होने वाला है। रेलवे बोर्ड ने हालांकि कहा है कि ट्रेन की रफ्तार बढ़ाने की समय सीमा के बारे में अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है, लेकिन इससे जुड़ी तैयारियां में फिलहाल अभी रेलवे जुटा हुआ है। उम्मीद करते हैं कि बिहार से चलने वाली तमाम ट्रेनों का परिचालन इस रफ्तार से किया जाएगा जिससे कि 10 से 12 घंटे के दरमियान आप बिहार से दिल्ली के बीच यात्रा तय कर पाएंगे। इनमें से बहुत सारी ऐसी भी ट्रेन है जो कि राजधानी ट्रेन के साथ साथ राजधानी ट्रेन के तर्ज पर बिहार के विभिन्न रेलवे स्टेशन से चलती है, चाहे वो दरभंगा हो, पटना हो, दानापुर हो या फिर भागलपुर हो। ऐसे में इन सभी ट्रेनों की रफ्तार अगर बढ़ जाता है तो जाहिर सी बात है कि ट्रेनों से यात्रा करने वाले पैसेंजरों को बेहतर सुविधा मिल पाएगी। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को शेयर करें। नई ट्रेनों के अन्य अपडेट के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब।